36 कड़ के बलरामपुर से लेके पहाड़ी कूरवा आश्रम में बड़ी लापरवाही देखने को मिली यहां रहेकर पढ़ने वाले 66 बच्चों को दुपहर का खाना नहीं मिला जिस कारण चोटे-चोटे बच्चे भूख से तड़प रहे थे यहीं रते हो? यहीं रते हैं पहरते हैं है खाना नहीं मिला है? यहीं, मिला है बुख तो लग रहा होगा है लग रहा है बुख आज सहाब मल्यानभुजन बनाने वाले सहीका लुगे सालint है कल तीजा कतवार था खाती पीते बुला गए सेट फ्वून किये लके उठाय ने डिसी भी नहीं किये कितने बच्चे रहते हैं आप लोग और इतना बड़ा लापरवही मानते हैं कि ने आप इसे कि मानते हैं हम लोग लग परवाई है जिम्मेदार कौन है इसका कि इसका में लोग है जिम्मेदार कितने बच्चे राते हैं यहां 66 बच्चे राते हैं सब पहाडी कुर्वा हैं सब ने कि पहाडी कुर्वा बालक आश्रम में आया हूं यहां आके देखा तो यहां के बच्च लोग को खाना अभी तक ने दिया गया है जो कि पूरे यहाम जितना भी रहते हैं सब पहारी कोरवा बच्चे हैं का कुल लूद्ध लोुद मतकी दूखी हैं । बच्चे बहुत दूखी हैं से उसमें बच्चे लोग छोटे छोटे हैं और रो रहा हैं बोल रहा हैं कि हम लोग को अभी तक खाना नहीं मिला है यूपी के हाट दोई में कोटेदार गरीबों के हक पर डाका डाल रहे हैं कोटेदार अक्सर राशन दुकान को बंद रखता था तो वहीं राशन में 3-5 किलो तक की गड़बड़ी भी करता पाया है टीम अब आगे की कारवाई कर रही है कोटा लाइसेंस ने रस्त भी किया जाएगा इसमें जो पहले से तॉले जा चुके राशन को तुबारा तॉलने पर इनकी गड़ तॉली की जो शिकायत थी वो सही पाये गई इनके खिलाब विवागे कारवाई करी जाएगी और इनका काटा जो है उसको ठीक कराकर उना सप्ट्यापन कराकर इनको वापस दिया इनके जुर्माना भी करा गिए लखनों सम्भागी अधिकारियों त्वारा किया जाता है उसमें और जो भी उसमें और हो जाएगा उसको यह जमा देगा कि अग्या